किसान भाई और बहनों, आपका krishi gyan channel में स्वागत है। आज हम भारत में कुछ सबसे आकर्षक कृषि व्यवसाय विचारों का पता लगाएंगे। कृषि हमेशा से हमारी अर्थव्यवस्था की रीढ़ रही है, लेकिन सही व्यवसाय विचारों के साथ यह एक अत्यधिक लाभदायक उद्यम भी हो सकता है। जैविक खेती। जैविक खेती की मांग में उल्लेखनीय वृद्धि देखी गई है क्योंकि उपभोक्ता स्वास्थ्य के प्रति अधिक जागरूक और पर्यावरण के प्रति जागरूक हो गए हैं। ये लाभदायक क्यों है? उच्च बाजार मांग। जैविक उत्पादों की बाजार में पारंपरिक उत्पादों की तुलना में अधिक कीमत मिलती है। सरकारी सहायता। जैविक खेती का समर्थन करने के लिए कई सरकारी योजनाएं और सब्सिडी उपलब्ध हैं। निर्यात क्षमता। भारतीय जैविक उत्पादों की अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में पर्याप्त मांग है। कैसे शुरू करें? जैविक खेती के लिए प्रमाणन प्राप्त करें। फलों, सब्जियों और मसालों जैसी उच्च मांग वाली फसलों पर ध्यान केंद्रित करें। स्थानीय किसानों के बाजारों, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म और जैविक स्टोर के माध्यम से अपने उत्पादों का विपणन करें। मशरूम की खेती। मशरूम की खेती अपने कम शुरुआती निवेश और उच्च रिटर्न के कारण एक और अत्यधिक लाभदायक कृषि व्यवसाय है। उच्च उपज। मशरूम तेजी से बढ़ते हैं और साल में कई बार काटे जा सकते हैं। न्यूनतम स्थान की आवश्यकता। मशरूम को घर के अंदर उगाया जा सकता है, जिससे ये छोटे पैमाने के संचालन के लिए उपयुक्त हो जाता है। स्वास्थ्य लाभ। सुपरफूड के रूप में मशरूम अपने पोषण संबंधी लाभों के कारण उच्च मांग में हैं। कैसे शुरू करें? उगाने के लिए मशरूम का प्रकार चुनें, जैसे सीप, बटन या शिटेक। खेती के लिए एक नियंत्रित वातावरण स्थापित करें। अपने मशरूम को स्थानीय बाजारों, रेस्तरां और स्वास्थ्य खाद्य भंडारों में बेचें। Dairyfarming. भारत में dairyfarming एक पारंपरिक लेकिन लाभदायक कृषि व्यवसाय है, क्योंकि दूध और दूध उत्पादों की निरंतर मांग है। स्थिर मांग। दूध भारतीय आहार का एक मुख्य हिस्सा है, जो निरंतर मांग सुनिश्चित करता है। विविध उत्पाद। दूध के अलावा आप मक्खन, पनीर, घी और दही का उत्पादन और बिक्री कर सकते हैं। उप उत्पाद। गाय के गोबर का उपयोग बायोगैस उत्पादन या जैविक खाद के रूप में किया जा सकता है। कैसे शुरू करें? साहीवाल या जर्सी गायों जैसी उच्च उपज देने वाली dairy नस्लों का चयन करें। दूध देने, भंडारण और परिवहन के लिए उचित बुनियादी ढांचा सुनिश्चित करें। स्थानीय dairy सहकारी समितियों या प्रत्यक्ष उपभोक्ताओं के साथ संबंध स्थापित करें। मछली पालन या जलीय कृषि प्रोटीन के स्रोत के रूप में मछली की बढ़ती मांग के कारण लोकप्रियता प्राप्त कर रही है। उच्च लाभ मार्जिन। मछली की वृद्धि दर तेज होती है और इसका बाजार मूल्य उच्च होता है। सरकारी प्रोत्साहन। मछली पालन को समर्थन देने के लिए विभिन्न योजनाएं और सब्सिडी उपलब्ध हैं। निर्यात के अवसर। भारतीय मछली उत्पादों का एक महत्वपूर्ण निर्यात बाजार है। कैसे शुरू करें? मछली की उपयुक्त जगह और प्रजातियां चुनें, जैसे तिलापिया, कैटफिश या झींगा। उचित वातन और जल गुणवत्ता प्रबंधन के साथ तालाब या टैंक स्थापित करें। अपनी मछलियों को स्थानीय बाजारों, रेस्तरां या निर्यातकों को बेचें। poultryfarming, विशेष रूप से ब्रॉयलर और लेयर फार्मिंग, भारत में सबसे तेजी से बढ़ने वाले और लाभदायक कृषि व्यवसायों में से एक है। त्वरित रिटर्न। मुर्गियां तेजी से बढ़ती हैं और अंडों की बाजार में लगातार मांग रहती है। कम शुरुआती निवेश। छोटे पैमाने पर poultry farm स्थापित करने के लिए अपेक्षाकृत कम निवेश की आवश्यकता होती है। उच्च बाजार मांग। चिकन के मांस और अंडों की लगातार मांग रहती है।
कैसे शुरू करें? ब्रॉयलर मांस के लिए या लेयर्स अंडों के लिए के बीच चयन करें। उचित आवास और भोजन व्यवस्था स्थापित करें। स्थानीय दुकानों, सुपरमार्केट और थोक विक्रेताओं के माध्यम से अपने उत्पादों का विपणन करें। हर्बल और औषधीय पौधों की खेती। प्राकृतिक और समग्र स्वास्थ्य समाधानों में बढ़ती रुचि के साथ हर्बल और औषधीय पौधों की खेती बहुत लाभदायक हो सकती है। बढ़ता बाजार, हर्बल उत्पादों की मांग वैश्विक स्तर पर बढ़ रही है। उच्च मूल्य, कई औषधीय पौधे उच्च मूल्य प्राप्त करते हैं। सरकारी सहायता, औषधीय पौधों की खेती को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न योजनाएं हैं। कैसे शुरू करें? एलोवेरा, तुलसी या अश्वगंधा जैसे उच्च मांग वाले पौधे चुनें। यदि आवश्यक हो तो आवश्यक प्रमाण पत्र प्राप्त करें। अपने उत्पाद को दवा कंपनियों, स्वास्थ्य स्टोर और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर बेचें। किसान भाई और बहनों, भारत में कृषि उन उद्यमियों के लिए कई अवसर प्रदान करती है जो नवाचार करने और बाजार के रुझानों के अनुकूल होने के इच्छुक हैं। सही व्यावसायिक विचार चुनकर, बाजार की मांग को समझकर और उपलब्ध संसाधनों का लाभ उठाकर आप एक सफल और लाभदायक कृषि व्यवसाय बना सकते हैं। याद रखें, सफलता की कुंजी निरंतर सीखने, सर्वोत्तम प्रथाओं को अपनाने और बाजार के रुझानों से अपडेट रहने में निहित है। आपके ध्यान के लिए धन्यवाद। किसान भाई और बहनों, इसके अलावा भी काफ़ी और कृषि व्यवसाय भी हैं जो कि हम अपना सकते हैं और अच्छी आमदनी प्राप्त कर सकते हैं, जिन्हें हम आने वाले एपिसोड में जानकारी जरूर साझा करेंगे। हमारे चैनल की अपडेट्स आपको मिलते रहे, इसके लिए आप krishi gyan चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।